हाँ तो यार तो आज की सब्सक्राइब बात करने वाले हैं ट्रिक इन बॉल के बारे में अभी तक तो आप सभी को पता पढ़ गया होगा ट्रिक इन बाले है चल दे कार्टू नेटवर्क पे तो उसी के बारे में पात करेंगे ग्रेक पर आप में से किसी ने बिग पूरा देखा होगा ही नहीं इसलिए कार्टू नेटवर्क का ये decision कि वो चीछ बॉल को लेके आ रहे हैं कि बहुत ही जबादा अच्छी बात है विगास्ग देखा इन इस बार कार्टू नेटवर्क ने अपने मंसेनी maturity के साथ गया है उसने voting कराई थी जिसमें Dragon Ball था Dragon Ball GT सीरीज थी और Dragon Ball को साधा votes मिले अभी ये सीरीज क्यों important है हम सभी लोग के लिए बहुत सब्सक्राइस करीजन जैसे कि मैंने आप सभी को बताया हम सभी ने Dragon Ball Z को देखा है Dragon Ball Super को भी देखा है Dragon Ball 99.99% पेंस ने देखा ही नहीं है और ये बात भी हम सभी लोग जानते है Dragon Ball, Dragon Ball Z and Dragon Ball Super यही तीन कैनन सीरीज थे Dragon Ball की तो अभी Dragon Ball Super भी हिंदे डफ हो चुका है Dragon Ball Z भी हिंदे डफ हो चुका है बचर Dragon Ball भी हिंदे डफ होने वाला है तो एक दो मुझे परफेक्ट डिसिशन लगा कार्टून नेटवर्क का और सभी ओडियन्स का पेकिस Dragon Ball का आना ही बनता है Dragon Ball GT भी आएगा पर वो आएगा बाद में पहले आएगा Dragon Ball बाद गरे इसके रिलीस टेट और टाइमिंग के बारे में दूसरे तीन मेने लग जाएंगे Dragon Ball जी काई को खतम होने में उसके बाद दो तीन मेने का रिस्क लेना पड़ेगा पिकस यार फो लोग पे इनसान है मशीन नहीं है उनको भी रिस्क लेना पड़ता है और बागी जो प्रोसीजर वगरा होते हैं उसके लिए भी टाइम चाहिए तो टाइम तो लगेगा Dragon Ball को आने में लेकिन जब भी आएगा हमसे भी लोग के दिल पर राज करेगा पिकस इसके स्टोरी बहुत ही ज़्यादा एंटर्टीनिंग है मेरे साब से मुस्पभवली अगली साली लोग को Dragon Ball देखने के लिए मिलेगा या तो इस साल के बिलकुल Last में देखने के लिए मिलेगा या फिर अगली साल की स्टाइडिंग में हमसे लोग को Dragon Ball काट्वन नेटवर्क पे देखने के लिए मिल जाएगा इस साल के लास में अगली साल के स्टाइडिंग में हमसे लोग को Dragon Ball देखने के लिए मिल जाएगा जितने भी जीटी के फैंसे आप सभी लोग चिंता मत करिए Dragon Ball जीटी पे आएगा बट वो आएगा बाद में पहले आएगा जाएगा